दोस्तों, आज मेरे पास है Skoda Kodiaq का लॉरेन एंड क्लेमन वेरिएंट, जिसकी एक शोरूम कीमत है thirty nine lakh ninety nine thousand rupees, यानी कि ऑलमोस्ट चालीस लाख रुपए। काफी दिनों से मैं इस कार को चला रहा हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ क्या चीज़ है जो कि मुझे इस कार के बारे में बहुत ज़्यादा पसंद आई है, क्या चीज़ है जो कि थोड़ी और बेटर की जा सकती थी। दोस्तों, मेरा नाम है भाविन, आप देख रहे हो AutoRevzz Hindi YouTube channel. ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले नेक्स्ट कौन सी कार, बाइक, स्कूटर आप देखना चाहते हो ऑन the channel, वो आप मुझे बता सकते हो। Instagram पे लिख देना, कमेंट सेक्शन में लिख देना और मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting any more time.
So इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस कार के पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में। सबसे पहला पॉजिटिव पॉइंट है that is the features of the car. सबसे पहला फीचर यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो, अगर आपका फ्यूल लेवल कम है तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली आपको सजेशन देता है कि आपको फ्यूल स्टेशन जो है वो सर्च करना चाहिए। सेकंड फीचर यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल सीट्स तो आपको मिलती ही है, लेकिन उसके साथ साथ आपको मेमोरी सीट का फंक्शन मिलता है। तीन लोगों की सेटिंग आप कर सकते हो। सो फॉर एग्जाम्पल आपके घर पे तीन लोग हैं, कोई सिक्स फीट टॉल है, कोई फाइव सिक्स है, कोई फाइव एट है, उनके कंफर्टेबल ड्राइविंग पोजीशन के हिसाब से आप जो है सीट को, ड्राइवर सीट को यहाँ पे सेट कर पाएंगे। ये फर्स्ट फीचर है। सेकंड फीचर यहाँ पे आपको जो है three sixty degree parking camera मिल जाता है, तो ये कोई इस तरह से आपको ये शो कर देता है। यहाँ पे आपको जो है ये फ्रंट व्यू दिखा रहा है, ये आपका लेफ्ट का व्यू है, ये रियर व्यू है, ये राइट व्यू है, और यहाँ पे आपको जो है आपका थ्री सिक्सटी व्यू भी ये दिखा देता है कुछ इस तरह से। ये टॉप व्यू आपको दिखा रहा है और ये आपका थ्री डी व्यू कोई इस तरह से आपको ये शो कर देता है। यहाँ पे जो अगला फीचर है वो है ऑटो पार्क का फीचर। यहाँ पे आपको कार को पार्क करने की जरूरत नहीं है, कार अपने आप पार्क हो जाएगी, स्टीयरिंग व्हील खुद ही घूम जाता है, आपको सिर्फ एक्सेलरेशन और ब्रेक कंट्रोल करना है। उसके बाद का फीचर है यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग पैड आपको दिया जाता है। यहाँ पे काफी सारे ड्राइव मोड्स आपको दिए गए हैं। तो यहाँ पे आपको eco mode, comfort mode, normal mode, sport mode, individual mode. Individual mode में बहुत सारी चीज़ें आप जो है यहाँ पे चेंज कर पाएंगे। और यहाँ पे आपको जो है आपका स्नो मोड भी दिया जाता है। ये फीचर्स दिए गए हैं यहाँ पे। उसके बाद आपको प-, आपका, आ, ये ऑफ रोड मोड भी यहाँ पे दिया जाता है। ट्रैक्शन कंट्रोल और नाइन एयरबैग्स के साथ ये कार आती है। एबीएस ऑब्वियसली आपको मिल जाता है। बड़ा सा पैनोरामिक रूफ दिया गया है जो कि कुछ इतना यहाँ पे ओपन हो जाता है। सो ये मैक्सिमम कुछ इतना ओपन होता है यहाँ पे। सो गाइस अब बात करते हैं about the second positive point of the car which is the four by four system. तो इस कार को आप ऑफ रोड लेकर के जा सकते हो। ऑफ रोड का यहाँ पे आपको बटन भी दिया गया, ऑफ रोड मोड आपको जो है स्पेसिफिकली यहाँ पे दिया, दिया जाता है। तो ऑफ रोडिंग आप इस कार के साथ कर सकते हो। इसका जो नेक्स्ट पॉजिटिव पॉइंट, जो थर्ड पॉजिटिव पॉइंट है, that is the ride and handling balance. Ride quality आपको सॉफ्ट मिलती है, बहुत ही कंफर्टेबल राइड क्वालिटी मिलती है, कमाल का राइड क्वालिटी आपको मिल जाएगी जब आप इस कार को खराब सड़कों से लेकर के जाएंगे तब। और हाईवेज पे ये कार चिपक करके चलती है, हैंडलिंग कमाल की आपको मिल जाती है। बॉडी रोल इतनी बड़ी गाड़ी होने के बाद भी बॉडी रोल काफ़ी वेल कंटेंड आपको मिलता है। और स्टीयरिंग व्हील जो है काफ़ी एक्यूरेट आपको मिलता है। वे अप भी ये स्टीयरिंग व्हील काफ़ी अच्छी तरह से कर लेता है एट हायर स्पीड्स।
सो गाइज ये थे positive points of the car. अब बात कर लेते हैं about the negative points of the car. और एक जो पॉजिटिव पॉइंट है इस कार का, that is the safety and the braking system. यहाँ पे सेफ्टी फीचर्स जैसे मैं आपको बताया, नाइन एयरबैग्स, ईबीएस आपको मिल जाता है, रोल ओवर प्रोटेक्शन दिया गया है, आपको इलेक्ट्रॉनिक डिफरेंशियल लॉकिंग सिस्टम मिल जाता है, मोटर स्लिप रेगुलेशन मिल जाता है और ब्रेकिंग भी जो है कमाल की आपको मिल जाती है। अंडर हेवी ब्रेकिंग कार जो है स्टॉपिंग पावर काफ़ी अच्छा मिल जाता है, जिसके कारण स्टॉपिंग डिस्टेंस बहुत ज़्यादा आपको नहीं मिलता है। सो ब्रेकिंग भी यहाँ पे कमाल की मिलती है।
सो गाइस अब बात करते हैं इस कार के नेगेटिव पॉइंट के बारे में। सबसे पहला नेगेटिव है इस कार का रोड प्रेजेंस। यहाँ पे धांसू रोड प्रेजेंस आपको नहीं मिलता है, दबंग रोड प्रेजेंस आपको नहीं मिल पाता है, क्योंकि कार जो है बहुत ज्यादा लंबी नहीं है, बहुत ज्यादा चौड़ी नहीं है। सो ये है पहली बात। इस कार का दूसरा नेगेटिव पॉइंट है इसका इंजन। यहाँ पे आपको डीजल इंजन नहीं मिलता है, सिर्फ पेट्रोल इंजन मिलता है। ये है आपका दो लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन जो कि बनाता है 190 पीएस की पावर और 320 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। यहाँ पे इंसुलेशन मटेरियल दिया गया है, यहाँ पे आपको हाइड्रोलिक स्ट्रट्स मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके थर्ड नेगेटिव पॉइंट के बारे में। बाय the way यहाँ पे आपको पावर एंड परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी अच्छी मिल जाती है और काफ़ी रिफाइंड इंजन भी ये दिया गया है, तो वो दिक्कत नहीं है, लेकिन डीजल इंजन यहाँ पे आपको नहीं मिल पाता है।
दोस्तों बात की जाए इसके थर्ड नेगेटिव पॉइंट के बारे में तो वो है इस कार का यूजर इंटरफेस। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो बहुत ही आउटडेटेड यहाँ पे जो है आपको ये सारे आइकॉन्स मिलते हैं, ये थोड़ा सा चेंज यहाँ पे करने की जरूरत है। और जो चौथा नेगेटिव पॉइंट है that is the ADAS. आपको जो एडैस के फीचर्स इस कार में नहीं मिल पाते हैं। तो गाइस इस कार के फाइनल नेगेटिव पॉइंट के बारे में बात की जाए तो वो है इसका स्पेस। यहाँ पे सेकंड रो में तो आपको डिसेंट इनफ स्पेस मिल जाता है। मेरी हाइट फाइव सिक्स है, ड्राइवर सीट मैंने एडजस्ट कर लिया है मेरे हाइट के हिसाब से। नी रूम काफी अच्छा है, पैर आप स्ट्रेच कर पाएंगे, under thigh support decent enough आपको मिल जाता है। एसी वेंट है, चार्जिंग पोर्ट है, हैंडल दिया गया है, सनशेड आपको मिल जाता है। आप मेरे जैसे थिन एंड फिट लोगों को तीन लोगों को आराम से बिठा सकते हो, या फिर दो अडल्ट्स, हेवी अडल्ट्स और एक बच्चे को बीच में बिठा पाएंगे। सीट कंफर्टेबल आपको मिल जाती है। नेकरेस्ट आपको दिया गया है, यहाँ पे आर्मरेस्ट आपको मिल जाता है दो कप होल्डर्स के साथ, तो आप आराम से बैठ सकते हो। लेकिन यहाँ पे आपको बड़ा सा हम्प दिया गया है, तो मिडिल पैसेंजर को थोड़ा सा एडजस्ट करके बैठना पड़ेगा। और जो इसका फाइनल और सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है that is the third row space. Third row में आप जो है बहुत ही छोटे बच्चे अगर आपके पास है तो उन्हीं को आप बिठा पाएंगे। फाइव फोर अगर आपकी हाइट है तो उनको भी जो आप जो लॉन्गर जर्नीज के यहाँ पे बिठा नहीं सकते हो, स्पेस बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपको नहीं मिलता है। तो मेरे हिसाब से आपको जो है सीट्स को टम्बल कर देना चाहिए और उसको लगेज के लिए यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों ये था एक positives and negatives video of the car. I hope कि आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और ऐसे वीडियोस के लिए आप बन सकते हो on the channel. I will see you guys in the next one. Till then drive safe, ride safe, bye bye.